तो एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे शनि के बारे में। शनि जब आपके Navamsha Chart में विभिन्न भावों में स्थित होते हैं तो आपको क्या परिणाम देते हैं। इस वीडियो में हम 11th house के बारे में बात कर रहे हैं। देखिए, 11th house में अगर शनि है तो आपको अपने दोस्तों से ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। आपके जो फ्रेंड सर्किल है वो बहुत लिमिटेड हो सकता है। मैरिज से पहले हो सकता है कि आपके बहुत सारे फ्रेंड हो, लेकिन उसके बाद मैरिज के बाद आपको असलियत पता लगेगी और आप सिर्फ उन्हीं लोगों से दोस्ती रखेंगे जो आपके लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं, जो आपको टाइम आने पे हेल्प कर सकते हैं। इसी तरह आपके बड़े भाई के साथ आपके रिलेशंस बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे और आपको आपके जीवन साथी के माध्यम से, आपको अपने स्पाउस के माध्यम से फ्रेंडशिप की असलियत पता लगेगी और अपना जो फाइनेंशियल जो सोर्स है, इनकम सोर्स जो है आपका, उसकी अहमियत आपको लाइफ में बाद में ही पता चलेगी। ऐसे में शनि अगर अच्छी स्थिति में है तो स्टेबल इनकम सोर्स जरूर देगा और आपकी इनकम समय के साथ साथ धीरे धीरे बढ़ती रहेगी। लेकिन कोई भी स्पेकुलेटिव गेन आपको बहुत मुश्किल से ही होगा या आपको ऐसे कार्यों में कोई इंटरेस्ट नहीं रहेगा। आप बैठे-बैठे पैसे बना लें या आप बिना मेहनत किए पैसे बना लें, ऐसे कामों में आपका इंटरेस्ट नहीं होकर आप धन कमाने के लिए अगर थोड़ी मेहनत करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपका पार्टनर आपको ये सब जिम्मेदारियां दिखाता है। आपको मैरिज के बाद हो सकता है कि पार्टनर का बहुत अच्छा सपोर्ट मिल सकता है और वो आपके लिए एक ऐसे गाइड के रूप में हो सकता है जहाँ पे वो आपको गाइड करेगा कि आपको कौन सा पार्ट चुनना है लाइफ का। आपको बहुत ज़्यादा भौतिकवादी होना है, आपको भौतिक सुखों की तरफ देखना है या एक नॉर्मल इनकम जो आपको स्टेबल रखती हो, आपको स्टेबल रूप से होती रहती है, उसकी तरफ आपको देखना है। तो कुछ इस प्रकार के जो विचार हैं उससे आपका जीवन साथी प्रेरित होगा और हो सकता है कि आप बहुत कुछ गलत तरीके से पैसे कमाने को नहीं देखेंगे। आपका पार्टनर भी धन कमाने के मामले में बहुत ही समझदार हो सकता है, बहुत विवेकपूर्ण तरीके से वो निर्णय लेने वाला और धन को मैनेज करने में काफ़ी अच्छा हो सकता है। ऐसा जब शनि है तो संतान की तरफ से भी कोई स्पेशल आपको कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता हुआ दिख रहा और संतान में कई बार बहुत ज़्यादा देरी हो सकती है या संतान के ऊपर आपका बहुत ज़्यादा फोकस ना हो मैरिज के बाद, ये भी हो सकता है। तो यहाँ शनि की ये स्थिति दिखाती है कि आपके पास इनकम के सोर्स तो होंगे, लेकिन अगर शनि खराब स्थिति में हुआ तो फिर आपको अपने धन को मैनेज करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है और आपको धन कमाने में भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। फिर तो आपके लिए जो भी आपके फ्रेंड्स होंगे, जो आपके जिन लोगों से कनेक्शन होंगे, उनसे भी कोई विशेष फ़ायदा आपको बिल्कुल नहीं होगा। ऐसे में आप कोई जैसे समाज सेवा से रिलेटेड अगर ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो उनसे भी आपको कोई गेन एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे अगर शनि की खराब स्थिति हुई तो फाइनेंस के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है, फाइनेंशियली जीवन में स्टेबल होने के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो ऐसे केस में आपको अपने पार्टनर से हमेशा मदद लेनी चाहिए और इस केस में जब भी शनि आपके 11th house में स्थित होते हैं तो आपके पार्टनर का रोल बहुत ही अहम हो जाता है और अगर आप उनसे कोई भी सलाह लेके आगे बढ़ते हैं तो अच्छा रहता है, अदरवाइज आपको काफ़ी सारी दिक्कतें आ सकती हैं। तो शनि 11th house में आपको कुछ इस प्रकार के रिजल्ट दे सकते हैं।